क्यों कि अलो गैंज गोड आफ्टेन ऑन एवरीवन गूराप्ट्रान तो याप्स अब सभी के पास वोईस क्लियर आ रही है कि एक वर सबी लोग बता देंगे क्या आप सभी के पास वो इस क्लियर आ रही है क्या मिदने भी स्टुढ इन्टियों बदी इसे बता दें कि आप समी के पास उस के लिए आ रही है कि कि सबी लोग बता देंगे भाया कि आप सबी के पास मने वकल्दी पास वन कमेंट कर देंगे पॉल किलियर है चलो बहुत बढ़िया तो अगर सभी के पास किलियर है तो सभी लोग वीडियो को लाइक और गई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप सभी के पास आ रही है तो सभी लोग वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों लोग वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं ठीक है दोस्ते एक मिनट मैं इसको सही कर लेता हूं कैमरे को कि अच्छे से तूरा में दिखवाऊं ठीक है चल लोग लाइक शेर कर देंगे भी है लोग आपको पता है कि मेरा नाम प्रविन कुमार है मैं आपकी एससी जेट एक लेजन्ड एजुकेटर हूं अगर आपकी किसी भी फ्रेंड्स को प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप सिविल गुरू रैफल कोड उन्हें सजेस्ट कर सकते हैं ठीक है दोस्तों साथ मैं ग आपका स्टील हो चुका है गाईस साथ में आपका इंवार्यमेंटल इंजनेरिंग हो चुका है आपका स्ट्रेक्चर अनलाइस अभी चल रहा है रात को नो बजे रात को गाईस नो बजे चल रहा है तो आप जो भी स्टुडेंट इस्ट्रेक्चर अनलाइस पढ़ना चाहत सबस्क्रिप्से लेकर इसको बर कर सकते हैं ऐक बड़ी बात यह remedy चलासे एक सब्सक्रिप्से लेकर आप उसे भी जोइं कर सकते हैं अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो अभी ओफर चल रहा है 31 तारीक तक आपको 9,650 रुपए का पड़ेगा दो साल का 11,900 रुपए का पर यहां पर आपको ऑप्डिसकाउंट मिल जाएगा सिविल गुरू कोड लगाने पर तीन गुरू कोड लगाना आपको डिसकाउंट मिल जायागा भईया ठीक है और अपने कोईंस भी अपलाई करना तो maximum 10% डिसकाउंट उससे मिल जाया ठीक है दोस्तों यह आपको maximum स्काउंट मिल जाएगा ठीक है तो गाइस यह मैंने आप लोगों को बता दिया है ठीक आगे बढ़े गाइस अब देखो हमारी एक स्रीर चल रही थी आप लोगों देखा होगा ने यहां तक करने दो कर दिया था हमने रही यहां तक कर चुके तो सबосे पहले हमने दो तो गैस हम SSE GE का जो पेपर है तो अजार अठारा वाल वो सौल कर रहे हैं बिल्कुल डिटेल में तो SSE GE तो अजार अठारा का गैस इसका कुछ सवाल यस्टरडे हो चुके इसके पार्ट वन में आगे के सवाल आज करेंगे ठीक है बिल्कुल डिटेल में करेंगे तो गैस पहला सवाल आप लोगों की स्क्रीन के सामने सबी लोग इसका जबाब देंगे और सबी लोग वीडियो को लाइक से जरूर करतो भाई तब लोग अराम से सवाल को पढ़ेंगे और फिर जवाब देंगे और सभी लोग से र करते तो यह करा कि विच आफ दा फूलुइंग इजर ऊफ नेग्टीव-एरा-इं-चेनिंग की बात हो रही है तो गैस तैगिंग इंचैन आगे लिखा है गैस सैगिंग इनगाई आगे लिखाय तो गैस मैं आपको बताता हूं करेक्शन की बात करें तो फोर्मूला होता है अलफा टी नोट इंटो एंट यह गैस क्यों होता है किसका गैस टैंपरेचर की वजह से पर मेरी बात ध्यांस नहीं अगर यहां पर Tm की value greater than हो जाती है T node से, तो guys आपका correction क्या positive आएगा, correction आपका positive आएगा, correction आपका क्या आएगा guys, positive पर यहां पर क्या पूछ रहा है, आपसे negative error पूछ रहा है, अगर correction positive है, तो सभी लोग बताएंगे error क्या होगा, negative होगा, तो error क्या होगा guys, negative होगा, clear guys, तो अगर rise करेगा temperature, अगर temperature rise करेगा, तो guys क्या होगा, सभी लोग बताएंगे, अगर rise करेगा temperature, तो क्या होगा guys, आराम से कर सकते हो, तो आपका क्या होगा guys, यह वाला change हो जाएगे, negative error in change, अगर guys, आपका T node greater than हो गया T, तो क्या हो जाएगा, correction यह आप लोगों को बता चुको अच्छा चैना सभी लोग बताएंगे सै क्रेक्षन हमेशा क्या होता है कि तो गाइस तो पहला उप्शन तो ऐसे इकट किया अब गाइस आप कि बात कर सकते हो गाइस यह सारी चीज मैंने आप लोगों को बताती है इस से क्या होगा गाइस करेक्षन और उसका एरर क्या होगा पोजिटिव के लिए अगला सवाल करेंगे सभी लोग इसका अंसवर देंगे गाइस अगर आप लोगों को अच्छा लगे सैसन तो सभी गाइस बिलकुल आसान सवाल है आप लोगों ने पढ़ा होगा आराम से स्रिंकेज लिमिट क्या होती है वह मिनीमम वाटर कंटेंट जिसके उपर सोल के आती है फूली सेचुरेट है यह स्रिंकेज लिमिट है और उसके बाद आपका क्या आता है प्लास्टिक लिमिट उसके जग और यह संपाम सेसě इसके वाटर यह स्रिंकेज और आता है तो आपको अपता होनी चाहिए गाईइए तो अब लोगों को पता होनी क्लियर गाईडर मिट चाहिए वो मिनिममम वाटर कंटेंज इसके उपर सोईट फुली सेंच रोपता है अगला सवाल इसका आंसर पताएंगे एक क्रोस ड्रनेज वर्क इन विच कैनाल इस प्रवाइडेड ओवर दा नेचुरल ड्रनेज मतलब कैनाल उपर बैस इतना ही काफी सवाल को करने के लिए अगर कै कैनाल उपर है ड्रनेज आपका क्या है नीचे ड्रनेज और इसके लिए मैंने इसके यूटूब पर भी वीडियो बना रखा है वीडियो बना रखा है तो इस केस में दो केस बन सकते हैं एक तो आपका एक्विडक्ट हो सकता है एक आपका साइफन एक्विडक्ट हो सकता है है पर मैंने देखा सब्सकूइं तो कहीं पहें नहीं से एक ओप्सन वह गया एक विड़क डोल अगर यह नहीं कर पाए ना तो भई यह फिर आप गुमाएंगे गोल गोल गुमाया जाएगा अगला सब्सक्राइब चलो दा इस्टोरेज ओफ वाटर ब्लो दा पॉटम ऑफ दा लोवेस्ट रूज वे इन रिजर्वाइज पोल सीधी डेफिनेशन लिखी गई है डैड स्टोरेज अब यह क्या होता है सर्चार्ज स्टोरेज कल क्या होता है कली मैंने बताया था यह कली आपके यह सवाल ओड़ी आ चुक है ठीक है दोस्तों अगला सवाल करेंगे गाइस सभी लोग इसको पढ़ेंगे तो आप लोगों को पताने है बिलकुल आसान है डोल को इससे ज़्यादा आसान क्या होगा सभी लोगों को पता है डिफ्लेक्शन कंट्रोल करनेंगे लिए क्या होता है सभीर देप्च रेषों होता है तो केंटी लिवर के लिए सभीर एक टि बिए किस गस्तेफन चेलिए क्या होता है सिंप्ली सपोटेट और कंटीनिमस को किलियर तो गैज इसका आंच और सबको पता है क्या होगा गैज सेकिंड आप देख सकते हो डैप तो केंटी लीवर फिर सिंप्ली सपोटेट आराम से आप यहां पर देख सकते हो कोई भी बड़ी बात नहीं है किलियर गैज चल अगला सवाल गैज एड पर सीवी चीडें सोरी सी पी-सी भी हाव मच सोरीड बेस्ट इस जनेटेट पर कैपिटा परड़े परड़े तो मतलब सीपी-सीबी का मतलब होता है सेंट्रल कोलिउशन अब यह अच्छा सवाव है आच्छा क्या तो गाइज इसने पूछा है लार्ज लार्ज सिटी के लिए तो मैं बात बता देता हूं अगर स्मॉल सिटी के लिए पूछता तो इसने पूछा है लार्ज सिटी के लिए कितना हुआ गाइज इसका आंसवर क्या है लार्ज के लिए पूछा है तो तीसरा आंसवर होता विस्मॉल के लिए पूछता तो एक आंसवर किलियर गाईज अगर सभी को सेशन पसंद आ रहा है तो सभी लोग लाइक कर देंगे भी यह ऐसे बत करो देखो मैं चारहों के सारे सेशन करवा दूँ आप सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब करते रहेंगे ठीक है लाइक तो करी नहीं रह खुद बताओ रहे जल्दी से इसका जवाब खुद देंगे सभी लोग इसका जवाब देंगे लाल प्रकास का उपियोग रोकने के लिए सिगनल के रूप में किया जाता है क्योंकि यह क्या हूता है इसका सभी दीदियां भी बताएंगी क्योंकि स्कूटी वो भी चलाती ह सकूटी तो वो भी जलाती है वो भी बताएंगी कि वो भी बताएंगी घिसकी लोग बताँ गैस के लोग बताएंगे क्या है आ क्या होती है लोंगेस्ट वेवलेंद एंड लो फिक्वेंसी होती है कंपेर्ट तू अगला सब्सक्राइब लोग बताएंगे वाट मस्ट भी रेडियस ओफ इस सर्कुलर करो पूर रेलवे ओफ गाइस कॉर्ड लैंड दे रखें 30 मिंटर कितनी दे रखें 30 मिंटर दे रखें और लेंद गाइस और आपसे डिग्री ओफ कर वेच दे रखें टू डिग्री तो रेडियस पूछ रहा है 30 मिंटर तीस अगर गाइस देखो 30 मिंटर के लिए होता है गाइस फोर्मूला डी बराबर 17 19 भाई आर और 20 मिंटर के लिए होता है गाइस ग्यारा 46 भाई आर 30 मिंटर के लिए पूछा है तो गाइस 17 19 भाई आ तो आर पराबर क्या हो गया 17 19 भाई टी तो 17 19 में किसका बाग देतो दो का बाग देतो 860 अगला अगला आपको बताना है कि गाइस विच्व दा फूलोईग इस एन एक्जामपल ऑफ स्टेटीफाइड रोग का एक्जामपल अगर यह किसी ने गलत किया ना भाई तो उसको पकड़ा जाएगा उसको पकड़ा जाएगा जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ गैस तभी लोग बताएंगे रोप्सन लिखो र क्या क्या शेडिमेंट्री रोग का क्या ना जा है से डιमेंट्री रोग तो चलो यहांपर दे दिया अखोची को हो गया सबawat के एकजाम्पल के सबको पता है एकजाम्पल आप इसको अनस्टाटिफाइड होता है इस रोगतो इसके एकजाम्पल सब क्लिए अगला सवाल है और हमेशा एकजाम में आता है और 2018 में फिरसे आया मैं चाहूंगा सबी लोग इसका एक्जाम और यह करा कि फॉर कोलम है अइडेंटिकल है उनके ओल पैरमितर एक्सपेक्ट कंडिशन को छोड़ कर सारी चीज़ें क्या है गाइस इक आइडेंटिकल है सेम अरेंज करना है उनकी गाइस असेंडिंग ओडर जाइस असेंडिंग ओडर लोड केरि लिख लोगे जब आप से पूछे जैसे बोला तो इसका कितना होता है इसका इसका होता है और वन एडर पिक्स अनोदर रेंड कि ट्स तो इसका ऑंसर क्या होता है गाईस तो गैस इसका answer क्या इसका होता है L by root 2 के लिए अब आपको load carrying capacity देखेंगे load carrying capacity का formula होता है πाई square EI L effective का square अब मुझे एक बात बताओ क्या उसी की load carrying capacity ज्यादा होगी क्या जिसका denominator यानि हर जिसका हर बड़ा होगा तो मुझे बात बताओ L square यहां तो L आएगा L by 2 तो L by 2 का square उपर क्या 4 चला जाएगा तो सबसे नीचे क्या रहेगा L effective 2L का square नीचे चा मतलब सबसे कम गाई किसमे रहेगा तीसरे वाले में सबसे कम रहेगा क्या तीसरे वाले में सबसे कम रहेगा क्योंकि नीचे क्या आएगा देखो ना पाई स्क्वाइर ई आई फॉर एल स्क्वाइर होगा ना तीसरे वाले में तो फॉर आ गया तो यह संख्या और चोटी हो जाएगी तीसरे का सबसे कम होगा एक ही ओप्सन है फिर आप ऐसे वैल्यू पुट करके देख सकते हो इस सवाल में आसानी से हो लगा ना क्योंकि जब इनका इसक्वाइर करोगे तो यह वाली संख्या जाएगी च्यार भॉपर चला जाएगा दो फर चला जाएगा मेरे साफ से यह बात सब्कों समझ में आ गई होगी क्लिए इस वात में किसी को भी डाउट नहीं होगा की लिया अब देखो गैस इन्व सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि अर्थमेटिक इंक्रीज मैथड किसके लिए कि लिए कि यह यह भी आप से पूछा जाता है और इसका फॉर्मूला कुछ नहीं होता गाईज बिलकुल आसान है बिलकुल आसान है पी न बराबर के आता है पी नोट प्लस में एन अरिभर नहीं कितने साथ होता होगे तीन साल होगे की साल साल का मतलब क्या है घैस ठीटेट्स ठीट की टिकेट कि ठीट टेनल वराबर करो में ते तो इस नो आजार का और दो आगे चलू अगला सवाल क्या है यह मैंने आभी आप लोगों को एक दिन दो बज़े वाले कमीज में करवाया था और मैंने पूछा भी था तो बताएंगे गाइस प्लाइवुड के लिए कुन सी चीज लिखी गई है तो मैंने वहां पर आपसे आंसर पूछा था उसका आंसर तीन आ रहा था तो इसका दूसरा तीसरा सेकंड लिखा गया थी और किसमें गाइस पूछा भी तो था आप लोगों से मिनिममम कितना होना चीज तो आप लोगों ने बताया थे कि विसम संख्या में तीन या अधिक विनर्स को एक के मतलब को एक के ऊपर एक रखा जाता है ठीक है गाइस ये तो मैंने आप लोगों को पूछा लिए अगला सवाल गाइस कीपिंग अधर पैरामेटर्स अंचेंज फोर एक कंप्रेसिव मेंबर इन स्टील विच बकलिंग क्लास सेक्षन कैरीज मैक्सिमम एक्सियल कंप्रेशन स्ट्रेस ये गाइस आप से स्टील का सवाल है और स्टील का आईयस की टेबल से सव सवाल है आपने पड़ा होगा गाइस A B C D इनके लिए वेल्यू भी पूछी जाते तो आंसर आगा इसका है तो यह आईयस पोड से सीधा सवाल है कोई बड़ी बात नहीं अगला सवाल गाइस सभी लोग बताएंगे which of the following following curves fulfill the requirement of an idle transition curve in horizontal alignment of the highway for such curve radius is inversely proportional to the length and centrifugal acceleration is uniform throughout the length बिलकुल आसान है सभी लोग बताएंगे क्या answer आएगा सभी लोग खुदी बताएंगे आई आर्सी क्या recommend करता है तो क्या answer आएगा मेरे सभी लोग बताएंगे गाइस तो प्रोटेक्ट फेरस मेंटल सीट प्रोम औरोजन्स दे आड़ी इने बात और मॉल्टन जिंक प्रोटेक्टिव लिए और उफीट अन दसीट दा प्रोसेस इस गोल्ट तभी लोग इससे कितना आसान सवाल यह तो आप बिना पड़े कर सकत लोगे दातों की सीटों को जन से बचाने के लिए सीट पर इसकी एक सुरसात्मक परत जोड़ने के लिए उन्हें पिंगले हुए जस्ते के इसनान में डबोया जाता है इस प्रिक्रिया को क्या बोलते हैं अगर आपने आठवी क्लास पढ़ा है धातों इम धातों के पढ़ा था तो आंसर क्याता है जस्ती करण जिसका अंसर ओप्सन होगा इससे ज्यादा आसान सवाल और क्या होगा बाई मुझे नहीं लगता है इससे ज्यादा आसान कुछ होगा के लिए उसके बाद अगला तैरा की फोर और प्वेंट सिक्स टाइप बोल्ट आपको क्या निकालना हो अल्टीमेट स्ट्रेंज निकालना तो इस फूर को किससे मल्टीप्लाइ करो सो करो से तो आंसर क्या आगया चाहिए इस दो दूबारा से पूछलो कभी भी दिया हो 4.6 कुछ नहीं करना है इस फोर को सो से गुना लिको गुना करना है और इल्ड स्टेंथ निकालना है वो क्या करोगे 0.6 इंटू अल्टीमेट कर दो कि लिए शर्ण का सब्सक्राइब करेंगे सबी लोग बताएंगे अगर आपको स्टेंथ करोगे यह सवाल आपसे पूछा रहे बताओ कितना वाट करोगे अगर सिमेंट की कंप्रेसिव स्ट्रेंज निकालनी है तो कितना वाटर एड़ करोगे जबी भी आपको देखे तो अगर आपसे सेटिंग निकल वा रहा है इनिशल सेटिंग टाइम 0.85 और अगर आपसे साउंड नेस टेस्ट कर वा रहा है तो 0.83 और सभी लोग मुझे एक बात बताओ अगर टैंसायल के केस में कितना होता सभी लोग बताएंगे टैंसायल का सभी लोग कमेंट करके मुझे बताओ टैंसायल के केस में कितना वाटर एड़ करते सभी लोग मुझे बताएंगे टैंसायल के केस में कितना वाटर आप लोग एड़ करते मुझे ये अभी आंस्वर मिलेगा तभी मैं आगे बढ़ाओ तभी मैं आगे विल्कुल पीवाइफ अब सही काफी लोग उने सही लिखा है किंग यादा और इन सब ने लिखा है कुछ चल अब गाई सभी लोग बताएंगे दा मैक्सिमम एरिया ऑफ टेंशन रेंफोर्समेंट इने रेक्टूंगलर भी सेल नोट भी मैक्सिमम एरिया तो गाई सबको पत को भी पता यहां पर खोटा डी करदेता तो वह नहीं होता है ऐसे और गया मीनिमम कितना प्रवाइड किया जाता है मिनिमम कूस्ता ते यांसर हो जाता है तो चीजे ध्हां से पता होने चाहिए अग्ला सवाल गाई अगर आपके फॉर बेरिंग ओफ रेन पता है वर बेरिंग क्ट की की फोर बेरिंग देड़ा और बी लाइन की फॉर बेरिंग पूछ रहा है तो इसकी बेग बेरेंग के बराबर होगा यस तो यह क्या होगा दैस एक बैग बेरेंग के बराबर क्या होगा सवाल है अगला सवाल गैस कि बताओ which of the following quantities is not measured in meter square कौन सी quantity meter square में measure नहीं होती है कौन सी quantity meter square में measure नहीं होती है सभी लोग बताएंगे गैस तो damn proof course meter square measure होती है गैस window input meter square measure होती है RCC work for staircase ये गैस बताओ सभी लोग RCC work for staircase किसके लिए होगी गैस सब्सक्राइब लोग बताएंगे गैस RCC of staircase पैंटिंग ओल्ड गैस ये किसमें होगी गैस meter square में तो गैस इसका answer क्याएंगा सब्सक्राइब लियर इसमें कुछ सा कून सा meter square में मेजर नहीं हो अगला सवाल गैस ये मेरे साब से आप लोगों को नहीं पताओगा डैड मेन इजे टर्म रिलेटेट टू कैल्पिलेटिंग क्वांटिटीज आफ तो मुझे बताओ डैड में जो ट्रीक है जो सोरी डैड में जो टर्म को किस से रिलेटेड है मुझे ये बात बताएंगे सभी लोग बताओ तर मैं अनकेडमी पर आपको खोज रहा था अरे भीया मेरा लिंक ओल्रडी पिन है आप सभी लोग मुझे वहां से जोइन कर लो ये लिंक पिन करतो रखा है सोरी सोरी डैड में घोई साथ पर जो खोदे गड़े में जो अबाधित मिट्टी के जो टीले होते हैं मिट्टी के टीले उसको बोलते हैं अगर मैं इसकी लिवाँ अगर आपसे नहीं इसकी डिविनेशन लिक्वाँ तो क्या लिक्वाँगा थाइस आंस ओस अर्थ लफ्ट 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 अंधस्ट अंधसर अंधसर इंपित्स विट्स डग आउट और पॉर और पॉरी गुरूइंग अर्थ इनके दूसरा नाम गाइज इसके दूसरा नाम क्या गाइज बिल्कुल टैल टेल्स बोलते हैं बिल्कुल सही बात काफी लोग गोल रहे हैं क्लियर गाइज अगला सवाल गाइज यह एफम का सवाल है 136 मोडल ओफिस पील वे यह गाइज एफम सब एफमें वेलोश्टी गाइज दो मिटर वाट इस दा कर्स्पोंडिंग अरे भाई बिल्कुल डोलक सवाल है आप लोग आरांग से कर दीजी एलार दे रखाया वन बाइच शतीस वी एंडे रखाया आपको दो मिटर पर सेकिंड आपको वेलोश्टी निकालना है किनी यह निट निकालना हैं तो सबको पता है गाइज भी एम बई भी बराबर क्या हो जाए रूट एलार की रूट एल एले लटी को किर रूट एल एम पर सेकंड यह तो कोई बड़ी बाज नहीं तो आपर आराम से रूट बहुट रही का देडिगा अगला से इस अगला कि अभी दोर को सुभाई बताया था बोल्लिक ओफ वाटर से क्या करते हैं अगर ये सवाल नहीं बताया न तो गए काम से बोल्लिंग ऑफ वाटर और एडिंग लाइन से कूंसी आड़नेस रिमूँ करते हो यह तो बता दो महा काल नाम है मेरा और काली का पुजारी हूं है और दुस्वनों को पहनाने वाला कफन भी का ला डायलोग है न वाई किस मूवी का है चल तो आंसर क्या आगा कार्बोनेट ऑफ केल्सियम सभी सुबह तो बताया था बोलिंग ऑफ वाटर से क्या आगाईज आप टैंपरेरी हाडनेस किसकी वज़े से होती है कारबिंट और वाइक केल्सियम कार्बूनेट केल्सियम चल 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 श लुकुल आसान है वहन्दा डुरेशन ओफ लीजまだ पार नीकिन एर सथिस को डोलेंगे गई गैस गैस नटीन है तिसको क्या बोलेंगे गाईज गैस अइन तीम क्या हे गैस किलियर सबी लोग उनको समझ में अगर 99 है तो उसको क्या बोलेंगे लोंग ट्रम दीज दूबस में अगर दैसर नीमितनीन मैं के लिए मैं वंन मुंता तो पड़ा जो में सो मुस्तिन निना तो आश्市 सब्सक्राइब बॉलते कमें और या कीबख सब्सक्रानगा है तो कि एंडेडे स्थोडे सेज़ के लिए पूछ रहे तो आंसूर का गैज दस अगर गाई एड रोल के लिए पूछता है सकती आप लोग Vel Hills सब्सूंद से सवाल is वोग वीडियो को लाइक और ऐसे कंजू कोशी ना करें आपके लिए इतनी मेहनत हो रही है तब लोग बताएंगे कली तो पूछा था आपसे फॉलोइंग expression is used to calculate annual depreciation कल आप लोगों से मैंने एक सवाल करवाय था ना book value का कि उस building की value कितनी रह जाएगी तो वहाँ पे annual अगला सवाल कि यह पूछ रहा है कि फॉलोइंग स्टेट्मेंट आट्रू दो अब व 항वशंत लेविर्ट पाईप्स ले मिनर की बात होरी मिना तो पांथ यह दो यह बताने पार्ट्कल देन टीटल अलोग अंग इस्टेट लाइन गवलनिंग पार्टीकल अच्छ सब्सक्राइब कि लिए इसका तो पहला और तीसरा सब्सक्राइब को पता है आराम से इस तरीके का जो किसी को को डिस्टब नहीं कर रहा आपने आप चल रहा है अवसाइब प게 ही यह इसको बोलते लेमिनार पने जैसे अप समझ सकते हैं लड़का है और एक लड़की जब यह लड़के को यह लड़की पसंद है तो यह इसके पीछ सब्सक्राइब करें कोई भी हारकत नहीं करेगा आराम से आराम तो यह ले मिनार और जो सक्त लोंडे होते हैं जो बिल्कुल मतलब जिनकी कोई गल्फरेंड नहीं वह इधर भी जहां दे रहें इधर इधर पड़े कभी इधर कूट पड़े कभी इधर दिग तो इधर चले गए इधर देगे यह तर्बूलेंट यह आपका ऑगा एंगे गई विच ओबड़ा फो लोईग्ट फॉलोईंग फर्स पर्संटेज इन गूड परीक आइग तो आंसर क्या गई इसका आई मिझा सिलीक क्या और समीट क्यूं चाचा सिलीक सब्से जादा होता है कैसे याद रखो कि एस पूर सिलिका एस पूर सिक्स्टी तो पचासते साथ क्लियर गाइस एफ और एलुमीना एफ और आलू ट्रीक सुन्लो इसकी एफ और आलू पर आलू की रेट जनली कितने होती है बीस से तीस परसेंट यह भूलना नहीं है तो आंसर क्या आगा सिलिक क्ल होता है अगला सवाल गाइस कि विच आप दा नोट ए गाइस डिकलोरोनेटिक एजेंट कौन सा नहीं है सभी लोग बताएंगे यह तो आप लोग यार खुझको भी पता होना चाहिए आपने बहुत सारे डिकलोरिंग एजेंट सुने हैं मैंने आपको लिखवाई भी थी ज अरिटुटेड्ड कार्बन मने स्किलिय जूडियूम सलफेट तोडियूम सलफेट यह सब क्लोरिंटिंग एजेंट उटली क्लोरींट क्या होता है पर जakra यहोग जब आप आपको रिमुव करना होता है जब आपका एक्सिस डिशुरील आपको करना होता है तो हम डिकलोरिंग ऐजन मिला यह सारी क्या है एकेस एक के लिए रिश्पॉंसिबल और एक बात मेरी बात ध्यान से उसनलो मैंने इसी के उपर एक वीडियो डाल रखा इसी यूटूब चैनल के उपर जिसमें मैंने ये बता रखा कि मतलब 2017 में कितने लोगों ने दिया उनीस में कितने लोगों ने दिया इस तरीके से मैंने लिस्ट करके एक वीडियो डाल रखा है सोट करके येस्टडे डाल तो आप लोग उसको देख सकते हैं आप लोग उसको देख सकते हैं और वहाँ पर देख सकते हैं कि कंपरिशन कितना लास्ट टाइम 6 लाग के करीब थे तो आप वहाँ पर देख सकते हैं वो वीडियो सभी लोग देख लेए किलियर अगला सब्सक्राइब तो गाइस बहाट इस दा मिनिमम एरिया ओफ ओपनिंग एक्सिदिंग विच डिडेक्शन सेल वी मेड वाल प्रिपरिंग बिल ओफ पॉंटिटिटीटीज फोर रूफ कवरिंग एंड क्लेडिंग गाइस यह सीधा आप लोगों को पता होना चीए आईस पोड का स्पेसिफिक पर सेल भी डिडेक्टेट एंड कटिंग रिक्वाइड सेल भी मेजर इन रनिंग मिटर्स तो आंस्वर क्या वागा गाइस जिरो प्वेंट फॉर मिटर्स क्लियर आगे बढ़ी दिया आगला सवाल गई वे दू ओन सा कंपोनेंट ओर्णरी पोर्टनेंट सिमिन्ड में रस्फोंसिबल होता है देख दू चीजिए होती एक होती है आपकी अरली स्टेंथ बोल दो यह फ्लेस स्टेंथ बोल गों है एक होता है आई आपका अल्टिमेंट जभी भी थीन तरिके के सवाल बनते हैं तो आपको जब्लै सेटिंग का बात करें तो युक्षी थ्युक्त का अग्ला सबढ़एगत ठेमी श्वाण्स यjuk¿ ने डीता हूं अग्ला सबाल सबसे पहले किससे पता करते हैं तो इस लिच लियर फ्लास्क होता है और नेरी इस तो कोई बड़ी बात नहीं है आराम से कर लो अगला गैस सवाल हैं गैस सब्सक्राइब बताएंगे यह सवाल तो आप लोग ही बताएंगे इससे इसका मैं क्या बताएंगे घाएगा इसका आन्स्वर क्या आएगा सभी लोग बताएंगे सभी लोग इसका आंस्वर बताएंगे भी या इक्वल टू एट लिस्ट कितना गाइस 85 परसेंट यह तो आराम से उड़ा दीजी IS456 पड़ा हुआ आप लोगों ने 95 परसेंट कहां से आ गया इस 95 वाले को इधर लाओ आगला साथ आपको बताना है कि कौन सा ट्रू है विक्स यहां पर क्विक्सेंट की बात हो रही है किसकी बात हो रही है क्विक्सेंट की बात हो रही है तो इसके लिए कून सा स्टेटमेंट सही है यह बात सही लिखा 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 है उसके बाद अग्ला लिखा भी सैजड कंडिशन अकर मर्मली कोस न्यक्यों भी लोग बता पर होता है कि अग्रीं लोग बताएंगे गईस यहां पर और उन से स्टेटमेंट से एक तो पहला सीव तरह हुआ है इस ट मैं और एक त्रीशंग आई दूसरा तो दो आ गया ये option गलत हो गया दो तो आएगा ये option गलत हो गया एक तीन चोथा ये गलत हो गया चोथा क्या आएगा गाइस सबी लोग बताएंगे फोर्थ वाला क्यू गलत है काफी लोग सही आएगा आएगा तो बिल्कुली मतलब शटिक आएगे रहे हैं इसको गाइस बोईलिंग कंडिशन भी बोलते हैं कोई बड़ी बात नहीं है ठीक है गाइस चले आगे अब सर ये तीसरा वाला सही कैसे है तीसरा वाला बिल्कुल सही है गाईस इसको सोल कर लोग बना जाएगा इसलिए आपका तीसरा वाला सही है इसने लिखा है ना देखो अप्रोक्समेल इक्वल टू यूनिटी तो यूनिटी आप तो गया आड़ली ग्रेडेंस या आप लोग के लिए ऐसल आगे चले असवी लोग बत्याकिई सट्पीन फिक्स अमांट रोंद भूर्स ग्रोश रेंट और इंकम सब़िप्ते का अंस्व्ड उसका अंसर बताएं बहि This सीधी डेफिनेशन लिखी गई है एक मिन मैं सब के कमेंट भी रीड करूंगा क्या कमेंट कर रहे हुए आप लोग कुछ कर भी रहे हुए या ऐसे सभी लोग बताएंगे इसका क्या आंश हो रहा है सभी लोग बताएंगे गई बिलकुल बिलकुल नरेंतर जी यहां पर देखोचांसर क्या है तेंकिंग क्या होता है खैस किसी प्रोपटी की संपुल्ड लाइफ की दोरान एन्वली शामा किया फंड क्या क्या गया गया फंड जिसका उप्योग आपको क्या करना है गईग इस उससे दुबारा बनाने के लिए किया जाना हो उस फंड को sinking fund कहते हैं दुबारा से बता देता हूं sinking fund क्या कहते हैं आप लोगों का मैं comment भी read कर रहा हूं guys कोई भी property है उसकी whole life के दौरा आप लिया या yearly आपने कुछ fund जमा किया अब आप उसकी लाइफ खतम होगी और अब उस फंड को उसी को दुबारा बनाने में आप यूज में ले रहे हैं उसी को बोलतें सिंकिंपर जैसे यह आपने का कोई होस्टल है होस्टल की गाइज उमर है चाली साल अब आपने इसको किराये पे दे रख तो आपने क्या किया कुछ ना कुछ यह ली आपनी मानों लोग दस लाघ मतलब पांसलाघ रूपे बचांग आपने जमा किर ली 40 साल बात कि अगर आपने जो भी तो गया 40 40 साल में जितना भी जमा हुआ वापीस आपने से सब्सक्राइब उस फंड को जो आपने बचा के रख उसको बोटने सिंकिंग उसको वो पिरण इसकोल डोल की यह तो बता दीजिए वैसे तो बहुत लिखते हो देशी छोरा चोरा घाओं का देशी देशी अब तो बता दीजिए तब बता दें फसल वर्स पर में फसल कि आवस्ताप तनुसार सिचाई के लिए पाने की आप उर्ती को क्या कहा जाता है बारे मैसी सि सवाल है सीधा यह सपोट्स है गाई चालीस एम्म और फॉर टाइमस दा साइज आपके नोट्स में लिखा रखा है आप जाके नोट्स चेक कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं आगे चलेंगाई उसके बाद अगला सवाल रिलेशन बताने आपको रिलेशन बिट्विन मोड क्रिस्टिक्स कंप्रेसिव और को रूप फिलासान एट्स यार बराबर कि तो चाहिए जीरो पैंट सीवरट एट सीब्स के कि लिए यह किसका फोरमुला लिखा है यह तो मोडूला सो फिलास्टी का लिखा है तो आप आंसर क्या है सीज़र क्लियर अगला सबाद है और इसका डायमेंटर गाइज क्या है और फुल रनिंग क्या हो रहा है एरिया क्या होगा गाइज सभी लोग बताएंगे गाइज सभी लोग बताएंगे सकता हूं ना यहां से कट गया गाइज तो मैं कर दा हूं पाई तो ए भाई पी बराबर आ गया वन भाई वन भाई फूर का मतलब जिरो प्वेंट पच्चिस इसका अंसर है एक रुपए की पैप्सी सोनु सागर डोल की यह डोल की पढ़ले पढ़ले फिर नाचे नागिन गली गली फिर वो देखा नहीं कि साधी में यह गोडे वाला है और वो नास्ते रहते हैं और जैसे दसका नोट आएगा ऐसे पढ़ले डोलक डमरू साब बना देंगे फिर फिर वोगा नास्ते रहना नाचे नागिन गली गली आपका कूंसा फोलोइंग गाइस ट्रू है तो ट्रू सेकेंड लिखा गया है आप देख सकते हैं इस लेंडर सेक्शन सेल नोट भी यूज एज एक कंप्रेशन मेंबर यूज नहीं करते हैं कि लिए अगला सवाल गाइस वाट मस्ट भी दा हाइट ऑफ स्लेंडर सेंपल फॉर इस्प्लिट एंसाइल स्टेंथ टेस्ट ऑफ इस्टों इफ दा डायमेंटर कितना दिरका है तो गाइस यहां पर डायमेटर जो हाइट का रेश्यो होता है यह कितना पचास और हैट बड़ाबर रदर रावर कितना जाएगा सब्सक्राइब नहीं क्या होता है और ऑफ प्सक्राइब अगला सब्सक्राइब हो तो आपके चो डिजोल सोलीट से बस या चोटे चोटे पार्टिकल उनको सद्ट घ्राने के मिफटे है क्स जैसे क्ट्रइव हो गया यह क्या करता है नि वहां जाकर से कंपाउंड हो और फिर वाँ Autork नीचे Settl तो मुझे बताओ क्या होते हैं वह क्वांटिटी डोग गुलेंट की जिस पर वो मैक्सिमम फ्लोग बनाए उसको बोलते हैं गाइस ऑप्टिमम डोज और जा टेस्ट कितने सैंपल होते हैं वो सोरी कितने वो होते हैं वो बताएंगे जोड़ी से अगला सब इन इंडिया यल्लो एंड वाइट कलर ऑन ए माइल्स ग्रीन और स्ट्रीट के लिए मेजर डिस्ट्रिक रोड के लिए मेजर डिस्ट्रिक रोड के लिए गाइस कौन सा है औरेंज teacher sasam Isis को मेज़र डिस्टिक लिए ग्रीन ऊगा ना मेजर के लिए तो बिलू और गलुब तो और गी और वाइड और वाइड और देम सुर्द के लिए गाइड और और अएंज वैट सब्क्राइब के लिए गाइज ब्लू और ब्लेक टे टेंट तो मैंने क्लिए कंपेकशन के लिए क्मातलब क्या है बुढ अगर जब तो सभी लोग मुझे बात बताओ अगर आप एर रोइट्स को रिमूव करोगे तो सभी लोग बताएंगे आपकी घटेगी है बढ़ेगी तो पर्मेबिटी घटेगी ना क्योंकि वोइट्स कम हो गए हैं चीज डेंस बन रही हैं तो आपकी क्या होगी कॉमपेक्शन इंक्री नहीं डिकरीज क्योंकि वोईट्स कम हुए हैं तो पर्मेबिटी क्या होगी डिकरीज होगी तो यह गलत लिखावा और गलती पूच इसका आंस्वर क्या एगा स्था क्या यह बात सबको समझ में आई क्या तवी लोग बताओ क्या आपको ये सवाल समझ में आया क्या सभी लोग बताएंगे आपको ये चीज समझ में आई या नहीं आई सभी लोग बताएंगे तो कॉम्पैक्शन से क्या होगा गाई अब लोगों की क्या हो जाएगे जाए अच्छा पोरोशिटिंग वी डिक्रीज होगे हैं अगर क्यूंकि एयर वॉइट से निवोइट्स कम हो रहे तो गाई सब्जै का मोगी के यह मैंने आप लोगों को बतातीया यह पीडियर मी यह उसी तरीके से गाईज अब आप लोगो कि आएंगे दूसरी सिप्ट का पेपर यह सिप्ट वन का था अब हम 2018 में जो सिप्ट टू है उसका पेपर लेके आएगे इस तरीके से हम जितने भी की एससी के पेपर है तारे सोल कर लेंगे सभी लोग गाइस वीडियो को लाइक करें वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जिस भी स्टूडेंट को जो डाउट है वो यहां पर पूछ सकता है मैं आपके कमेंट रीड करने के लिए बैठा हूँ जिसको जो भी के बारे में पूछ सकता है जो जिसको जो पूछना है वह पूछ सकता है मैं यहां पर बैठा हूँ जिसको जो जो पूछना है बड़े प्यार से पूछ सकता है वीडियो को लाइक तेर और चैनल को सब्सक्राइब करना नहा है अब दो बज़े वाली कमी सब कर देंगे कल से स्टार्ट वरिंदर नेहाराज थैंक्यू मैं कि याद आव भी या बहुत बढ़िया सर एक सो तेरा लाइक कर दिया बहुत बढ़िया भाई शॉनु वोके शर धीरजो के नेहाराज थैंक्यू दीप सर्थ क्वीज नहीं रखेगा क्वीज स्टार्ट कर देंगे दीप सोरव लाव टू ट्रेबल ओके शार पंकज बहुत बढ़िया सर मैंस के लिए कौन सा बुक ले की एसी के पूरे लगाओ और एससी जेए के लिए सारे जो जो भी मैंस की सोल्यूसन है उनसे लगाओ तर अनकैडमी पर क्वीज करवाओ संज है बहुत बढ़िया करवा देंगे पं कैसे करें पढ़कर करें थैंक्यू फॉर दिस सेशन जिचे इंदर बहुत बढ़िया मंता करें सब्सक्राइब क्लास में नहीं हो सकता है कि रात में नहीं महीं हो थोड़ा आप सैडूल हो गया भूसी रहूंगी तर क्लास को रात में रखो दो वज़े वाली क्लास अब एक बुक कर ले और सारी सवाल लगा ले ठीक है नवल सर अनकेडमी एप पर लोग वी जो के सर यूथ पब्लिकेशन का बुक आप पर कर सकते हैं आप कर सकते हैं मतलब कि लिए सरे क्वेशन मेंस के लिए बुक भी ले लूँ अभी पहले पहले पिरी की बात कर लो अभी कि कल से दो बज़े वाले क्वीज रखते हैं बिलकुल सर सब 6 अगस्त को मेरा मार जहीं का एक्जाम स्कोल्दा बैस शुबं सर बीन सी बहुत अच्छी पढ़ा रखी है दूरी बार नहीं पढ़ूंगा दूसरी बार निप थैंक्यू वरिंदर क्लास में कर देना चीए सर सारी क्लास प्री में कर फिरी चल रहा है आपने इस पैसा थोड़ी दिया भी सर इवनिंग की क्लास आदा घंटा खिसका लो ओके भई खिसका देंगे ठीक है किस के लिए पूछ रहे टेकनिकल या ओन टेकनिकल के लिए और ब्री इंजिनरिंग पढ़ाओ जो आता है कार्थी कभी तो पढ़ लीजिये ना जिनका वेटे ज्यादा होता है आठ से कर लो श्याम की क्लास हो की आई सर बुक ऐसा रहेगा राज बढ़िया रहेगा और किसी को जो जो डाउट भी आप पूझ लीज़ी अभी तो फिरी है। इसको जो जो डाउट है आप कमेंट कर के पूछ सकते ह। सठोस की बहुत अच्छी प्राइच्य आपने बहुत बढ़ी है नहीं था हैंक्यूट वाइश सर्भाई को बहुत अच्छा टलास राग थैंक यू सो मच्छ बाइगाइज बाइविक्स अलो गाइज थैंक